नमस्कार मित्रों, Elwin Classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। हम लोग उत्तर प्रदेश पेट की जो परीक्षा 28-29 अक्टूबर को आयोजित की गई है, उसके संदर्भ में हम लोग गणित के सिलेबस को पढ़ रहे हैं। यह हमारा तीसरा प्रैक्टिस सेट है। हम अपने आधार को हम यह प्रैक्टिस सेट के माध्यम से हम यह जानते हैं या मुझे दिखाई देता है स्वयं को कि हम किस क्षेत्र में कौन सा हमारा सेगमेंट ऐसा है मैथ का जिसमें हम कमजोर है, उसको और मजबूत करते हैं, और जो मजबूत है उसको तो मजबूत हो ही रहा है प्रैक्टिस सेट के माध्यम से। जो प्रैक्टिस सेट में प्रश्न दिए जाते हैं वो प्रश्न आए हुए प्रश्न भी होते हैं, और जो प्रश्न आते हैं उनके आधार पर कुछ नए प्रश्नों का विसर्जन हमारे और हमारे टीम के द्वारा बड़ी मेहनत के साथ किया जाता है, तैयार किया जाता है। आइए, आज का ये हमारा मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 3 है, इसको हम सॉल्व करते हैं।
लगातार तीन संख्याओं का योग 96 है। इन तीन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या है? लगातार का मतलब जैसे 1 2 3 ये लगातार संख्या है, वैसे ही कह रहा है कि जो लगातार तीन संख्याएं हैं उनका योग तो मान।
संख्या x प्लस 1 और तीसरी संख्या x plus 2 होगी, तीसरी संख्या x plus 1 और तीसरी संख्या x plus 2 होगी। इन्हीं का योग कितना दिया है, 96। वैसे जो हम संख्या माने हैं उसमें इसका योग क्या होगा, 3x plus 3। बात यहीं पे हो गई। तो 3x plus 3 is equal to 96, तो 3x is equal to क्या होगा, 96 में से 3 को घटाएंगे 93 होगा। तो x का मान क्या होगा, 93 upon 3 is equal to 31। जो सबसे छोटी संख्या है वो मुझे 31 मिल गई। उसके बाद वाली संख्या कितनी हो जाएगी, 31 धन 1 32, और उसके बाद वाली संख्या हो जाएगी 31 धन 2 33। लगातार तीन संख्याएं हमको मिल गई। आपको व्हाइट बोर्ड पे दिखाई दे रहा होगा 31, 32 और 33। जो पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या, पहली संख्या, बीच वाली संख्या हम निकाल देंगे। तो इसमें पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या 33, हमारा ऑप्शन भी सही हो गया। इस प्रकार के प्रश्नों को करते समय कुछ नहीं होता है, लगातार पूछता है या लगातार सम संख्या, लगातार विषम संख्या, इस प्रकार के भी प्रश्न आते हैं। खैर, अभी उस प्रकार के भी प्रश्नों को हम आगे अपने अभ्यास श्रृंखलाओं में देखेंगे। आज का ये हमारा जो पहला सवाल था कि लगातार तीन संख्याओं का योग 96 है, तीनों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन है। हमने पहली संख्या को x माना, दूसरी संख्या को x plus 1 और तीसरी संख्या को x plus 2। इन्हीं का योग हमें दिया है 96। हमने इसका योग लिया 3x plus 3 is equal to 96, then 3x is equal to 96 minus 3 is equal to 93, then x is equal to 93 upon 3। हमें फाइंड आउट हुआ 31। सबसे पहली संख्या या सबसे छोटी संख्या 31, सब उसके बाद बीच वाली संख्या 32 और ये 33, हमारा आंसर 33 आ गया। इसका वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल मतलब स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट, वर्गमूल मतलब स्क्वायर रूट क्या होगा, हम जानते हैं स्क्वायर रूट को निकालना। 16
ऐसे हम करते हैं, दो दो का जोड़ा बनाते हैं। अब ऐसी संख्या लेंगे 1 1 1, ये जोड़ेंगे 2 होगा, ये कट जाएगा, 6 6 उतरेगा, 2 यहाँ 2 यहाँ 2 यहाँ, इसका गुणा करेंगे 44 होगा, यहाँ जोड़ेंगे 24 होगा, यहाँ घटाएंगे 22 होगा, यहाँ 4 1 आ गया। अब हमें यहाँ पे कोई ऐसी संख्या लेनी है कि जिसका गुणा करने पर इस संख्या में 2241 आए। तो हमने यहाँ 9 को लिया, यहाँ 9, यहाँ 9, गुणा किए 9 9 81, 9 चौका 36 और 8 34, 3 9 दूनी 18 और 4 22, हमारा 2241 फाइंड आउट हो गया। तो हमें क्या मिला, इसका स्क्वायर रूट 129। स्क्वायर रूट निकालना है, वर्गमूल निकालना है, हमने इस प्रकार की प्रक्रिया का भाग विधि इसको कहते हैं। कोई सवाल में तुक ही नहीं है। 2 इंटू एक्स के इकाई का अंक 5 होता तो x का मान ज्ञात करिए, तो इसमें इसके इकाई का अंक 5 दिया ही है। अब 1 रखेंगे, इसका मान 2 गुणे 1 गुणे 5, तो इसमें आंसर क्या हुआ, x का कोई मान ही नहीं है। कोई ये एक और इसके साथ स्टेटमेंट रहता तो ये सवाल निकलता। इस प्रकार के भी प्रश्न ये पूछे गए प्रश्न है, इसलिए आपको दे दिया गया। औसत 33 है, तो उन क्रमिक संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। 5 क्रमिक संख्याओं का औसत 33 है। 5 हमारी जो संख्या है उनका औसत कितना है 33, तो कुल मान कितना होगा, कुल मान 33 गुणे 5, 3 5 15, 1 16, 165। अब हम संख्या मानेंगे, एक संख्या x, दूसरी संख्या x plus 1, तीसरी संख्या x plus 2, चौथी संख्या x plus 3 और चौथी पांचवी संख्या x plus 4। इसी का कुल मान कितना दिया है 165। इसको हम जोड़ेंगे 1 2 3 4 5, 5x plus 2 1 3 3 6 4 10, इसी की वैल्यू 165 दिया है। अब 5x is equal to 165 minus 10 is equal to 155, then x is equal to 155/5 31। अब इसमें क्या पूछ रहा है, तो उन क्रमिक संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, तो पहली संख्या कितनी होगी 31, दूसरी संख्या कितनी होगी 31 धन 1 32, तीसरी संख्या कितनी होगी x plus 2 31 धन 2 33, चौथी संख्या कितनी होगी x plus 3 31 plus 3 34 और पांचवी संख्या कितनी होगी 31 धन 4 35। हमें संख्याएं मिल गई। पहली संख्या 31 32 33 34 35, 1 2 3 3 6 4 10 5 15। योग देख लीजिए, 3 3 6 3 9 3 12 3 15 1 16, 165 कुल योग हो गया। और पांच संख्याओं का अगर एवरेज निकाल देंगे तो सीधे हमारा प्रश्न आ जाएगा, भाग दे देंगे 33 आ जाएगा। तो सबसे बड़ी संख्या कितनी हो गई? 35। आंसर 35 हमारा ये सॉल्व हो गया। कुछ नहीं करना है इस प्रकार के प्रश्नों को। अभी इसके पहले हमने इस
युग्म संख्याओं a minus B और a plus B के लिए a और b क्या है?
प्रश्न सह अभाज्य। अभाज्य संख्या, ऐसी संख्याओं को अभाज्य संख्या कहते हैं जो अपने और एक के अलावा किसी दूसरी संख्या से विभाजित ना हो। जैसे 1 3 3 5 5 7 7 11 11 13, इस प्रकार। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सह अभाज्य। जो इस प्रकार के प्रश्न हो रहे हैं उनको आप याद कर लीजिए, सबसे बेहतर तरीका है। ऐसा प्रश्न आए, ये रहे, कुछ भी रहे, सह अभाज्य तो सह अभाज्य। अगला हमारा प्रश्न
इकाई का अंक क्या होगा? तो इकाई का अंक ज्ञात करने का बहुत ही आसान तरीका है। हम प्रश्न को पहले लिखें 65 into 6 to the power 41 into 3 to the power 57।
अब क्या करेंगे, जो पावर है इस संख्याओं की जो घात है उसमें 4 से भाग देंगे, जितना शेष आएगा उसको इसकी पावर लिख देंगे। बीच में जो निशान है उस निशान को लगाएंगे। फिर अब 6 की पावर लिखना है, 3 की पावर लिखना है, तो 41/4 एक शेष बचा तो यहाँ पे 1, और 57/4 एक शेष बचा यहाँ पे 1। तो 7 to the power 1 is equal to 7, 6 to the power 1 is equal to 6 and 3 to the power 1 is equal to 3। अब गुणा कर देंगे, कितना आ जाएगा? 7 6 42 गुणे 3 126। तो इकाई का अंक कितना हो जाएगा? 6। कुछ नहीं करना है, इसका जो घात है उसमें 4 से भाग दे देंगे, जितना शेष बचेगा। बात समझिए, 6 65 है तो 16 चौका 64, एक शेष बचा। 41 है तो 4 दहाइयां 40, एक शेष बचा। 57 है तो 14 चौका 56, एक शेष बचा। तो उतना ही पावर लिख देंगे। और अगर यहाँ पे 3 तक मैक्सिमम आता है, अगर मान लीजिए कि इसका 3 आया तो जो जो इकाई का अंक है इकाई के अंकों को साथ ले लेंगे, तो गुणा करने के बाद जो इकाई का अंक होगा वही इसका भी इकाई का अंक होगा। तो इकाई का अंक कितना है? 6। इसमें रिपीटेशन देखते हैं कि रिपीटेशन किसका किसका है। ये जितनी बार है उतना 9 नीचे लिख देंगे, तो 0.35 35 35, तो इसको क्या लिखेंगे? 35/99। यही अगर आता 354 354 354 ऐसे डैश डैश रहता, यहाँ दशमलव रहता, तो क्या लिखते? 354/3 बार 9। इसका आंसर कितना होगा? 35/99, ऑप्शन सी।
एक विक्रेता ने एक साइकिल 10% का लाभ पर बेची। यदि वह 10% कम मूल्य पर खरीदता और 60 रुपए अधिक पर बेच देता तो उसे 25% का लाभ होता। साइकिल का लागत मूल्य बताइए। तो इसमें क्या करेंगे, माना साइकिल का क्रय मूल्य x रुपया है, 10% लाभ मतलब 110% पर विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, x गुणे 110/100 मतलब 1.1x रुपया। अब दूसरी कंडीशन है, यदि वह 90% कम कीमत पर खरीदता और 100 और 25% ज्यादा पर बेचता तो उसे 60 रुपए का फायदा होता। तो x का 90% का 125% कितना हो जाएगा, x गुणे 90/100 गुणे 125/100। 25 से कटाएंगे, 25 25 125, 25 चौका 100, फिर 0 से 0, 5 दूना 10, 2 से इसको कटाएंगे तो 4.5, कितना हो जाएगा ये 4.5/4 इंटू एक्स। अब इन्हीं दोनों का डिफरेंस कितना है, 60 रुपए है। तो 4.5/4 x minus 1.1 x is equal to 60 rupees. तो हम करेंगे इसको 4.4 LCM ले लिए, 4 x minus x minus, अब इसका LCM हर एक हो गया तो ये हो जाएगा 4.4 x is equal to 60। यहाँ 0.1, यहाँ 5 है, यहाँ 0.1 x is equal to 60, यहाँ गुणा कर देंगे हम। देखिए ध्यान से, इसका LCM कितना हो गया 4, 4 से हमने भाग दिया, एक बार गया, 4.5x minus 4.4x is equal to 60, घटा दिए 0.1x upon 4 is equal to 60, तिर्यक गुणा करेंगे 0.1x is equal to 240, तो x is equal to 2400 रुपया। इसकी कीमत कितनी हो गई, 2400 रुपया। कुछ नहीं करना है इस सवाल में, क्रय मूल्य मान लेना है, उसका 10% ज्यादा निकाल देना है, अर्थात 10% लाभ पर, तो जो क्रय मूल्य होगा उसका 110% पर बेचेगा। अगर 10% कम पर खरीदता है और 25% ज्यादा पर बेचता है तो 60% का लाभ होता है। तो 90% निकाल दिए क्रय मूल्य का और उसका 125% निकाल दिए, जितना आया उसका माइनस हमारा 60 रुपया है, प्रश्न में दिया है। हमने सवाल को सॉल्व किया, हमारा 2400 रुपया आंसर आ गया। बहुतायत में पूछे जाते हैं। इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए बहुत मशक्कत की जरूरत नहीं है, एकदम आसान सवाल है। देखिए कैसे इसको सॉल्व करते हैं। ये 3 अंक का दशमलव, 3 6 हो गया, 3 9 हो गया। यहाँ देखिए 4 4 8 1 9, बात समझिए, सीधे सीधे कैंसिल हो जाएगा। तो हम इसको क्या लिखेंगे, सीधे सवाल को 324 गुणे 81 गुणे 46 24 बटा 15625 गुणे 289 इंटू 729 इंटू 64। हमने क्यों घटा दिया? इसमें भी 1 2 3 4 अंक, 5 6 7 8 9 अंक पे दशमलव है, तो 9 यहां भी ऋण 9, इसको ऐसे भी लिख दीजिए 10 to the power -9 into 10 to the power -9, ये ब्रैकेट है, इससे ये कैंसिल हो गया। अब सीधे हम आ जाएंगे सवाल पे। सवाल देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं कि 18 गुणे 18 324, 9 गुणे 9 81 और 4624 68 इंटू 68 अपान, अब ये 15 625, ये 125 गुणे 125, 279, 17 गुणे 17, सबका हमें स्क्वायर याद करना चाहिए, 8 गुणे 8। अब इसमें से फ्रैक्शन करणी में से निकालेंगे तो 2 में से एक एक बाहर आ जाता है, आप लोग जानते ही हैं। तो 18 into 9 into 68 upon 125 into 17 into 8। Solve करेंगे इस सवाल को तो 17 चौका 68, 4 दूना 8, दूना 18, ये हो जाएगा 81/125। 81/125 की जो हमारी वैल्यू होगी वो क्या होगी, भाग देंगे 0.024। कुछ नहीं है, थोड़ा लेंदी रहता है तो हम तुरंत इसको सॉल्व कर लेते हैं। हमारा आंसर क्या हुआ, 0.024। पहली तीन का औसत 16 है, अंतिम तीन का औसत 15 है। यदि अंतिम संख्या 20 है तो पहली संख्या ज्ञात कीजिए। हमने संख्या क्या माना, A B C और D। पहली तीन का एवरेज देखिए, A plus B plus C is equal to 16, तो कुल मान कितना हो जाएगा 48। अंतिम तीन संख्याओं का औसत 15 है तो कितना हो जाएगा 15, ये हो जाएगा 45। जो अंतिम संख्या है ये, इसका मान कितना है 20 है, तो B plus C का मान कितना हो जाएगा 45 में से हमने 20 को घटा दिया, कितना बचा 25। अब b plus c की वैल्यू इसमें हम समीकरण में रखेंगे, a plus b plus c is equal to 48 और b plus c is equal to 25 है, यहाँ a plus 48, तो पहली संख्या हम a माने हैं तो 48 में से 25 को घटा देंगे 23 आ जाएगा। कुछ नहीं करना है, चार संख्या दिया है, चार संख्या हमने मान लिया A B C D। A B C D का औसत कितना दिया है, 16 दिया है। कुल मान कितना हो जाएगा, 16 में 3 से गुणा कर देंगे 48 हो जाएगा। अंतिम तीन संख्या ये B C D, B C D का औसत कितना है, 15 है। इसका कुल मान निकालिए 45। दिया है कि जो अंतिम संख्या है उसका मान 20 है, तो पहली संख्या का मान क्या होगा, तो अंतिम संख्या के स्थान पे हमने 20 लिख दिया, तो हमें क्या मिला, b plus c is equal to 45 में से 20 घटा दिए 25, और यही b plus सी का मान इसमें रख देंगे तो हमें पहली संख्या प्राप्त हो जाएगी। हमें क्या मिल गया, 23। यह हमारा 23 आंसर आ गया। आज हमने इस गणित के कक्षा में 10 महत्वपूर्ण और अलग अलग टॉपिकों से प्रश्नों को पढ़ा। इसी पर आधारित परीक्षा में भी प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रत्येक टेस्ट सीरीज में 2 से 3 आए हुए प्रश्न रहते हैं। आप लोगों को यह श्रृंखला कैसी लगती है कृपया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हमारे चैनल से जुड़िए और लोगों को भी जुड़िए। बहुत बहुत धन्यवाद। अगली कक्षा के साथ पुनः उपस्थित होंगे।